Hello students, welcome to Magnet Brains Hindi medium. मेरा नाम है अवनीश त्रिपाठी। तो कक्षा बारह भूगोल में जो भारत लोग और अर्थव्यवस्थाएं, दूसरी जो किताब है बहुत इंपॉर्टेंट, उसमें चैप्टर नंबर दस परिवहन तथा संचार बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। इस चैप्टर को आज के सेशन में हम एक बार में खत्म करने जा रहे हैं, यानी समझेंगे कि ट्रांसपोर्टेशन क्या है, कम्युनिकेशन क्या है, बेहद इंपॉर्टेंट है। पर इससे पहले कि ये इंपॉर्टेंट चैप्टर मैं शुरू करूं, एक बात का ध्यान रखिएगा कि magnet brains Hindi medium एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आप कक्षा सात से बारह तक की सारी शिक्षा बिल्कुल निःशुल्क पा रहे हैं, वो भी Hindi Medium में। आप किसी भी स्टेट बोर्ड से पढ़ते हो या सीबीएसई बोर्ड से, बिना किसी कूपन कोड या डिस्काउंट ऑफर के आप ये सुविधा अवेल कर सकते हैं। तो इसी महत्वपूर्ण जानकारी के साथ स्टार्ट करते हैं आज का ये महत्वपूर्ण सेशन और समझते हैं कि इस चैप्टर में एक तो हम विशेष रूप से क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले तो हम इसमें परिवहन के बारे में पढ़ेंगे। ये तो सर्वविदित है कि भाई परिवहन क्या है, ये तो हमको देखना ही है कि what exactly is transportation. तो एक तो हम पढ़ेंगे परिवहन, ठीक है। फिर इस परिवहन में हम बात करेंगे सड़क परिवहन यानी रोड ट्रांसपोर्ट की, बेहद जरूरी, बेहद खास, बहुत सवाल बनते हैं। आपको कम से कम देश में जो सड़क के जाल हैं उनके बारे में थोड़ी जानकारी तो होनी चाहिए। बेसिकली मैं आपको फिर वही जो डेटा इंपॉर्टेंट है, किन सड़क, कौन से महामार्ग, राजमार्ग इंपॉर्टेंट है और कौन सी एरियाज में कौन कौन से हाईवेज हैं, इसके बारे में थोड़ी जानकारी दूंगा। रेलवे परिवहन, आपको पता है दुनिया का सबसे बड़ा एम्प्लॉयर, सबसे ज्यादा एक तरह से रोजगार देने वाला और सबसे बड़ा जिसको कह सकते हैं कि बैकबोन जो भारतीय परिवहन की है, लाइफलाइन जिसको आप कह सकते हैं, वो रेलवे परिवहन। फिर हम बात करेंगे जल परिवहन। आजकल ये बहुत न्यूज में है क्योंकि जल परिवहन में आपको पता है कि national waterways one, national waterway two, राष्ट्रीय जलमार्ग जो बनाए जा रहे हैं, विकसित किए जा रहे हैं। अभी प्रधानमंत्री मोदी जी ने वाराणसी से आपने देखा फ्लैग ऑफ किया क्रूज, तो ये बहुत चर्चा में है। तो इसकी डिटेल में मैं आपको कम से कम पांच जलमार्गों के बारे में तो डिटेल बताऊंगा। फिर हम थोड़ी बात करेंगे वायु परिवहन, एयर ट्रांसपोर्टेशन। आपको पता है वायु परिवहन एक ऐसा माध्यम है जो दुनिया में माल ढुलाई, कार्गो और लोगों के ढुलाई दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है। आप जिसको कह सकते हैं कि परिवहन के दिशा में जो क्रांति आई थी वो वायु परिवहन से आई थी कि बहुत शॉर्ट टाइम में एक लंबी दूरी तय करना। फिर हम संचार या कम्युनिकेशन की बात करेंगे और फिर हम बात करेंगे थोड़ी सी एक और बड़े अनोखे तेल पाइपलाइन के बारे में। ये मैंने अलग से जरूर ऐड किया है, ये इसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए कि तेल पाइपलाइन क्या है, कैसे पाइपलाइन के माध्यम से तेलों का भी अचार और गैस का भी एक तरह से क्या किया जा रहा है, उनको एक जगह से दूसरी जगह भेजा जा रहा है और कैसे एक कोऑर्डिनेशन के तौर पर या एक कह सकते हैं धमनियों के तरह पूरे देश में ये फैल रही है। तो ये जो एक चैप्टर है परिवहन तथा संचार, उसमें ये पांच छह महत्वपूर्ण बिंदुओं पर हम चर्चा करने वाले हैं और इससे संबंधित जो महत्वपूर्ण डेटा रहेगा इसके बारे में थोड़ी हम बातचीत करेंगे। अब देखिए परिवहन क्या है, जैसा मैंने आपको शुरू में बताया कि हम परिवहन के बारे में थोड़ी बातचीत करेंगे, तो वह एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें यात्रियों, वस्तुओं और जीव जंतुओं को किसी साधन के द्वारा एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाया जाता है। जैसे ट्रेन है तो उसमें लोगों के जाने की भी ट्रेन है, पैसेंजर ट्रेन भी है, मालगाड़ी भी है जिसमें सामान भी ले जाया जाता है। और आप देखिए कई सारे गाड़ियां आपको देखेंगे जिसमें जीव जंतुओं को भी हम एक जगह से दूसरे जगह ले जाते हैं। तो ये जो पूरी प्रक्रिया है ये अपने आप में परिवहन कहलाती है, ठीक है।
अतः परिवहन में वह सब साधन सम्मिलित हैं जिनके द्वारा यात्री और वस्तुएं आदि इधर से उधर लाई और ले जाई जाती हैं। ऐसे साधनों में मानव, पशु, बैलगाड़ी, घोड़ा गाड़ी, मोटर, रेल, वायुयान, जलयान, ये सारी चीजें इसमें शामिल रहती हैं। ठीक बात है। परिवहन के साधनों का आधार परिवहन के मार्ग हैं, जैसे सड़क मार्ग, रेल मार्ग, जल मार्ग, वायु मार्ग, ये सब इसके मार्ग हैं। इन विभिन्न मार्गों के द्वारा ही भिन्न भिन्न वाहनों का प्रयोग किया जाता है और हमारी छोटी और दैनिक आवश्यकताएं भी परिवहन के साधनों के बिना नहीं हो सकती। तो चाहे आप सड़क से जाएंगे या आप रेल मार्ग से जाएंगे या आप जल मार्ग से जाएंगे या हो सकता है वायु मार्ग से जाएं, ये तीन चार आपके मार्ग हैं जिन मार्गों से आप क्या करेंगे, परिवहन के साधन के रूप में इस्तेमाल करेंगे। कृषि, उद्योग, धंधा, व्यापार सभी परिवहन के साधनों पर आश्रित है। परिवहन की सुविधा आज किसी भी देश के लिए प्रगति का आधारभूत तत्व है। क्या बोलते हैं इसको? Basic. You can not imagine development of any country without development of what? Transportation. जब हमने निर्माण उद्योग देखा था, जब हमने औद्योगिकरण की बात की थी, तब भी मैंने बताया था कि परिवहन एक ऐसी चीज है जो बिल्कुल नित्य है, आवश्यक है। अगर आप कोई भी इंडस्ट्री लगाना चाहें, कोई भी ऑफिस वर्क करना चाहें, बिना परिवहन के नहीं हो पाएगा ना। तो परिवहन को प्रगति के मार्ग में कैंडल या लैंप कहा जाता है, जो एक रास्ता दिखाने का काम करती है। अब परिवहन के साधनों की अगर हम चर्चा करें तो एक है इसका जल मार्ग, जिसको आप कह सकते हैं एक स्थल मार्ग और एक वायु मार्ग। ये आपके सामने एक बहुत क्लियर कट डिवीजन दिखाई दे रहा है। तो जल मार्ग में सागरीय और महासागरीय मार्ग हैं, ठीक है, यानी आप जब समुद्र से और महासागरों से जाते हैं तो ये जल मार्ग कहलाता है। अच्छा, दूसरा है अंतःस्थलीय, इसको बोलते हैं इनलैंड वाटर, इनलैंड वाटरवेज, जिसमें नदी, झील, तालाब, ये सारी चीजें आ जाती हैं। तो एक तो सागर महासागर है और एक अंतःस्थलीय इनलैंड वाले हैं जिसमें नदी, झील, झरने ये सब आती हैं। स्थल में एक सबसे इंपॉर्टेंट सड़क, दूसरा रेलवे और तीसरा पाइपलाइन की बात आ जाएगी। अगर आप सड़क से किसी, क्योंकि देखो पाइपलाइन केवल आप परिवहन से अपने आने जाने की बात मत सोचना, वस्तुओं के भी आने जाने की बात हो रही है ना। तो अब वो चाहे सड़क से आप चले जाएं या वस्तुएं चली जाएं, रेलवे से चली जाएं या वस्तुओं को, गैस तेल को हम पाइप के माध्यम से भी भेजते हैं, तो एक ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और वायु भी राष्ट्रीय मार्ग, अंतर्राष्ट्रीय मार्ग। आपको पता है कि जब आप एयरपोर्ट पे जाते हैं तो एक डोमेस्टिक एयरपोर्ट होते हैं, एक इंटरनेशनल होते हैं, मतलब आप देश के अंदर ही घूमना चाहें तो वो राष्ट्रीय और पूरी दुनिया में जाना चाहें तो अंतर्राष्ट्रीय। हमारे देश में परिवहन के लिए सड़क मार्ग, रेल मार्ग, जल मार्ग, वायु मार्ग का प्रयोग किया जाता है। और भारत में अगर आप देखें तो सड़क परिवहन, रेलवे परिवहन, जल परिवहन, वायु परिवहन और तेल पाइपलाइन, ये सारे के सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं। भारत में भी ये पांचों तरीके के कम से कम जो परिवहन के साधन हैं, इनका इस्तेमाल होता है, इनको विकसित किया जा रहा है और इसका एक बहुत बड़ा जाल भी बना हुआ है। अब थोड़ी सी हम बात कर लेते हैं भारत में सड़कों के विकास की। तो भारत में परिवहन के रूप में सड़कों का प्रचलन प्राचीन समय तक चल रहा है। आपने इतिहास में सुना होगा उत्तरापथ, दक्षिणापथ, है ना, जिसको आज ग्रैंड ट्रंक रोड आप कहते हैं, जो शेरशाह सूरी का क्रेडिट दिया जाता है कि उसने बनाया है। आ, उस वो हालांकि स्थिति उससे पहले भी उन मार्गों की थी, वो एक मार्ग बने हुए थे, शेरशाह सूरी ने और उसको विकसित कर दिया तो उसको उसका क्रेडिट जाता है।
तो ये जो मार्ग थे, रेशम मार्ग आपने सुना होगा बहुत प्राचीन काल से, सिल्क रूट जो भारत से होकर जाया जाया करता था। हड़प्पा एवं मोहनजोदड़ो की खुदाई से ज्ञात होता है कि वहां सड़कें बहुत अच्छी बनी हुई थी और जिसको नियोजित नगर के रूप में आप जानते हैं, बहुत अच्छी 90 डिग्री पर एक दूसरे को क्रॉस करती हुई सड़कें हड़प्पा काल में भी थी। तो ये भी इतिहास हमारे सामने है। गुप्त काल में सड़कों के विकास पर और अधिक ध्यान दिया गया। तत्पश्चात सोलहवीं शताब्दी में शेरशाह सूरी द्वारा पेशावर से सुनार गांव बांग्लादेश तक बनवाई गई ग्रांड ट्रंक रोड भी विशेष रूप से उल्लेखनीय है, जीटी रोड जिसे आप कहते हैं। आजकल अमृत से कोलकाता तक ये हमारे देश का प्रमुख मार्ग बनी हुई है, क्योंकि पेशावर वगैरह सब पाकिस्तान में चला गया, बांग्लादेश अलग हो गया। तत्पश्चात सड़कों का बहुत कम विकास हुआ। ब्रिटिश काल में भी इस ओर विशेष ध्यान दिया नहीं दिया गया। उन्नीस में तत्कालीन भारत सरकार ने पहली बार सड़क विकास की एक विशाल योजना बनाई और इसे नागपुर योजना का नाम दिया गया। मैंने इतिहास आपके लिए बनाया, ध्यान रखिएगा। तो स्वतंत्र एक तरह से भारत में, आधुनिक भारत में उन्नीस में एक नागपुर योजना आई थी और जिसमें सड़क विकास की बात की थी और 10 वर्ष में दो लाख पैंसठ हजार किलोमीटर से ज्यादा सड़क बना, उसको बढ़ाकर 4 लाख किलोमीटर तक करने की योजना बनाई गई थी। नागपुर योजना 1961 में स्वतंत्र भारत की सरकार ने 20 वर्षीय सड़क योजना बनाई और उसमें देश की सड़कों की वर्तमान लंबाई छह लाख छप्पन हजार से दस लाख साठ हजार किलोमीटर, ये पॉइंट है, दस लाख साठ हजार किलोमीटर तक पहुंचाने की कोशिश की गई। ये स्वतंत्र भारत में हुई। तो एक तो सड़कों को लेकर यह भी इंपॉर्टेंट कदम उठाया गया। फिर विकसित कृषि क्षेत्र का प्रत्येक गांव में पक्की सड़क से 6 किलोमीटर तथा अन्य सड़क से 2.4 किलोमीटर तक दूर न रहे, ऐसी कोशिश की गई कि गांवों को भी आप सड़कों के मुख्य मार्ग से जोड़िए। और एक बहुत इंपॉर्टेंट योजना लेकर आए थे अटल बिहारी वाजपेयी की गवर्नमेंट, जिसको हमने क्या बोला, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, जो आज भी चलती है। इसमें यह योजना बनाई गई कि गांव की जो गांव हैं उनको मुख्य शहर सड़कों से जोड़ा जाएगा और ये सीधे सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा बनाया जाएगा। अर्ध विकसित क्षेत्र में कोई भी गांव पक्की सड़क से दस बारह दशमलव आठ किलोमीटर और अन्य सड़क से चार दशमलव आठ किलोमीटर दूर न रहे, तो ये योजनाएं भी अर्ध विकसित क्षेत्रों के लिए बनाई गई। ठीक है, अविकसित क्षेत्र में कोई भी गांव पक्की सड़क से 19 किलोमीटर दूर ना हो और कच्ची सड़क से 6 किलोमीटर दूर ना हो। प्रति 100 किलोमीटर क्षेत्र में सड़क की औसत लंबाई 32 किलोमीटर तक पहुंचा दी जाए। ये बहुत पुरानी योजनाएं थी उस समय जब कहीं दूर दूर तक सड़कें नहीं थी, तो बोला गया जो एकदम विकसित नहीं है उन सड़कों को भी कम से कम वहां से 19 किलोमीटर दूर पक्की सड़क होनी चाहिए, ये योजना बनाई जाए। सड़कों पर भौतिक दशा का क्या प्रभाव पड़ता है? बहुत प्रभाव पड़ता है। तो अगर सड़क, अच्छा, सड़कों के निर्माण में ये आप योजना जो मैंने लिखी थी अभी, इसको आप जरूर ध्यान रखिएगा। इसको शॉर्ट में बोलते हैं प्राइम मिनिस्टर ग्राम सड़क योजना, बहुत पूछता है, पीएमजीएसवाई, ठीक है ना। इसका मुख्य रूल था कि गांव को मुख्य सड़क से जोड़ा जाए। सड़कों के क्षेत्रीय वितरण को देखने से विदित होता है कि सड़कों के विकास पर देश की भू रचना का और जलवायु का प्रभाव पड़ेगा। भाई जहां बहुत अच्छी प्लेन एरिया रहेगा वहां सड़क बनाना आसान है, जो बहुत पहाड़ी एरिया है वह बहुत मुश्किल है, प्लेट्यू में थोड़ा और उसके प्लेन की अपेक्षा ज़्यादा मुश्किल है, तो भौगोलिक दशा का तो प्रभाव पड़ेगा ही।
यही कारण है कि भारत के सभी भागों में समुचित विकास सड़कों का नहीं हुआ है और आधी पक्की सड़कें दक्षिण भारत में है। इसका कारण है कि वहां कठोर धरातल सड़क बनाने के अनुकूल है। दक्षिण भारत में थोड़ा प्लेट्यूज इलाका या कठोर परत है तो वहां पर सड़कें आसानी से बन भी जाती हैं। साथ ही वहां सड़कें बनाने के लिए आवश्यक पत्थर भी आसानी से मिल जाता है। सड़कों की सबसे अधिक कमी राजस्थान, पश्चिम बंगाल, असम और जम्मू कश्मीर में है। असम तथा जम्मू कश्मीर पहाड़ी राज्य हैं तो वहां तो और ज्यादा दिक्कत होगी, इसमें कोई दो डाउट नहीं है। अब ये बड़ा काम की चीज है, इसको आप ध्यान से देख लीजिएगा। तो भारत में जो सड़कों का वर्गीकरण किया गया है कि क्यों कौन कौन से सड़क रहेंगी, तो एक होता है राष्ट्रीय राजपथ, जिसे हम बेसिकली बोलते हैं नेशनल हाईवे, ठीक है, जिसको शॉर्ट में एनएच बोला जाता है। और इसको बनाने का काम दिया गया है एनएचएआई को, जिसको बोलते हैं नेशनल, ये बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी है, नोट करते चलिएगा, national highway authority of India, NHI, NHAI, ठीक है। दूसरा राजकीय पथ होता है, ये बेसिकली क्या होती हैं, ये स्टेट हाईवेज होती हैं, और ये बेसिकली पीडब्ल्यूडी जो सरकार होती है वहां उसकी देखती है। पीडब्ल्यूडी जिला सड़कें ये जो है डिस्ट्रिक्ट रोड्स होती हैं, जो जिले के कार्य योजना से बनाई जाती हैं, और गांव की सड़कें जिसको आप लोकल रोड कहते हैं, ठीक। तो ये चार तरह की सड़कें पूरे देश में आपको दिखाई पड़ेंगी। एक राष्ट्रीय राजमार्ग होगा, एक स्टेट हाईवे होगा, फिर लोकल डिस्ट्रिक्ट रोड्स होंगे और लास्ट में गांव-गांव की सड़कें होती हैं। तो ये वर्गीकरण बहुत अच्छे से आप ध्यान रखिएगा। इन सड़कों के वर्गीकरण को हम फिर से रिवाइज कर लेते हैं ताकि या आप ताकि आपको याद रहे। तो पहला, ये मैंने जानबूझकर कि आप एक राष्ट्रीय राजमार्ग याद रहेगा, ठीक है। दूसरा राज्य पथ या राज्यमार्ग, और तीसरा हमने क्या देखा, जिला सड़कें, और उसके बाद हमने क्या देखा, गांव की सड़कें, ठीक है। तो अब तो याद रहेगा आपको, कोई दिक्कत नहीं होगी। ये हमने सड़कों का वर्गीकरण किया हुआ है, ठीक है। राज्य मार्ग कह सकते हैं या राज्य पथ कह सकते हैं। तो ये होता है एनएच, नेशनल हाईवे, और ये होता है स्टेट हाईवे, ये होती हैं डिस्ट्रिक्ट रोड्स, और ये होती हैं लोकल रोड्स या विलेज रोड्स। ठीक बात है, क्लियर है, कोई दिक्कत तो नहीं होगी। चलिए बहुत बढ़िया। तो ये आप अपने ध्यान में रखिएगा, ठीक है। ये आ गया आपके सामने राष्ट्रीय राजपथ, राजकीय पथ, जिला सड़कें, गांव की सड़कें, ठीक है। चलिए अब इसमें और अगर आप करना चाहें तो देखिए, राष्ट्रीय राजपथ इनका प्रबंध केंद्रीय सरकार के अधीन है, राजकीय पथ इनका प्रबंध राज्य सरकारों का है, जिला सड़कें इनका रखरखाव राजकीय सरकारों का है, और मतलब जिला सड़कें जो है ये भी राजकीय सरकार राज्य की सरकार करती है, और गांव की सड़कें या कस्बों और शहरों को मिलाती हैं, इनकी देखभाल जिला परिषद और ग्राम पंचायतें करती हैं। मतलब कई बार गांव की पंचायत भी छोटी छोटी सड़कें बनाती हैं, जो जिला की पंचायत होती है वही बनाती है। तो ये कौन सा, अब ये जो केंद्र सरकार है इसमें एनएचएआई, यहां पर आप नोट जरूर कर लीजिएगा, नेशनल हाईवे, जो मैंने आपको पहले बताया है, national highway authority of India, ये राज्य सरकारों के द्वारा ये जिला की सड़कें और ये गांव की सड़कें, ये इनका प्रबंधन है, इसको भी आप अच्छे से नोट कर लीजिएगा। कोई डाउट तो नहीं होगा? नहीं सर, ठीक है। राष्ट्रीय राजपथ की बात, राजपथ की बात करें तो ये सड़कें देश के एक राज्य को दूसरे राज्य से जोड़ती हैं, और एन एच फोर्टी फोर याद रखिएगा सबसे लंबी, और श्रीनगर से श्रीनगर से कन्याकुमारी, ये क्वेश्चन बहुत पूछता है, कई लोग जम्मू से लिख देते हैं, ठीक है। इस नॉर्थ साउथ कॉरिडोर, ये भी नोट कर लीजिएगा, इसको कहते हैं नॉर्थ साउथ कॉरिडोर, यानी उत्तर दक्षिण गलियारा। इस प्रकार की ये सड़कें जो राष्ट्रीय राजपथ हैं, उस प्रकार की ये सड़कें राज्यों की राजधानियों, प्रमुख बंदरगाहों और अति महत्वपूर्ण औद्योगिक नगरों को मिलाती हैं। तो बड़ी बड़ी सड़कें ये होती हैं, आपने देखा भी होगा सिक्स लेन एट लेन। इन सड़कों का राष्ट्र की अर्थव्यवस्था, व्यापार, सामाजिक और राजनीतिक एकता और सैनिक क्रियाकलापों के लिए बहुत योगदान है, क्योंकि पूरी मोबिलिटी यही तय करती है। यही कारण है कि सड़कें भारतीय अर्थतंत्र की जीवनदायिनी शिराएं या नशे हैं, इसमें कोई दो राय नहीं। अगर आपके राष्ट्रीय राजमार्ग अच्छे नहीं होंगे तो व्यापार नहीं कर सकते आप, परिवहन को ठीक से नहीं बढ़ा सकते, कई तरह की समस्याओं से हमें जूझना पड़ता है। भारत में ऐसी सड़कों की कुल लंबाई एक लाख बत्तीस हजार चार सौ बानवे किलोमीटर है, जो कुल सड़कों की लंबाई का दो परसेंट से भी कम है। फिर आते हैं राजकीय पथ। ये राज्य के विभिन्न जिलों को जोड़ती हैं। जैसे मान लीजिए कोई कोई राज्य है, उसका एक राजधानी है, उसको सभी जिले उससे जोड़ने हैं, तो सभी जिलों को जोड़ने के लिए जो ये हाईवे बनाए जाते हैं ये राज्य पथ होते हैं, और राजधानी को मुख्यालयों से ये जोड़ते हैं, मतलब हर जिले के जो स्टेट मुख्यालय, डिस्ट्रिक्ट मुख्यालय वहां से राजधानी को जोड़ते हैं। ये सड़कें राष्ट्रीय राजपथों से मिलती हुई होती हैं, कई नेशनल हाईवे से मिल जाती हैं, जिनसे ये राष्ट्रीय मार्गों के जाल को और अधिक सघन बनाती हैं और सेवा प्रदान करती हैं। सड़कों का प्रबंध राज्य सरकार करती है, स्टेट की गवर्नमेंट इसके लिए करती है, ठीक है। जिले की सड़कें का रखरखाव भी राज्य सरकार के अधीन होता है। ये सड़कें एक भाग को दूसरे भाग से मिलाती हैं। ये जिला मुख्यालयों को जिले के अन्य केंद्रों और तहसीलों से जोड़ती हैं। जैसे मान लीजिए कोई जिला है तो जिला का ये मुख्यालय है और एक तहसील यहाँ है, एक तहसील यहाँ है, तो इन सभी तहसीलों को जोड़ने के लिए जो ये सड़कें बनेंगी वो जिला मार्ग कहलाएंगी। गांव की सड़कें जो हैं वो एक गांव को दूसरे गांव से या एक कस्बे को दूसरे कस्बे से जोड़ देंगी या एक मोहल्ले को दूसरे मोहल्ले से जोड़ने के लिए होती हैं, है ना। और जिलों की सड़कों को वो जिले की जो सड़कें होती हैं उसमें ले जाकर मिला देती हैं। ये कुल सड़कों का 80 परसेंट है। तो भारत में जितने भी सड़क हैं उसमें 80 परसेंट भाग जो है गांव के सड़कों का ही है, क्योंकि गांवों से ही पूरे सब बने हुए हैं। इन सड़कों में प्रादेशिक विषमता भी पाई जाती है, अलग अलग प्रदेशों में अलग अलग तरह की ये सड़कें हैं। और यहीं पर पीएम ग्राम सड़क योजना सबसे ज्यादा काम आती है, ध्यान रखिएगा, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, ठीक है।
अन्य सड़कें जो है बहुत सीमांत सड़कें हैं या कई बार सेना की संगठन अपने लिए सड़कें बनाती हैं, वो भी सड़कें हैं, है ना। इसका उद्देश्य उत्तरी और उत्तर पूर्वी भाग में सामरिक दृष्टि से सड़कों का तीव्र गति देने और रक्षा तैयारी प्रदान करने के लिए है। तो 1960 में इसके लिए बनाया गया सीमा सड़क निर्माण संगठन, जिसको बोलते हैं बॉर्डर रोड डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन, तो वो सीमा की सड़कें बनाती हैं। तो ये कुछ अन्य सड़कों में आ जाएगा। सड़कों का महत्व जाहिर सी बात है, समझ सकते हैं आप। सबसे सुविधाजनक ये एक मार्ग है जिससे आप आराम से कहीं भी जाते हैं, बहुउपयोगी है, यानी आप पैदल चलिए, गाड़ी से चलिए, सामान ढोइए, कोई भी काम है सड़क से कर सकते हैं। कम खर्चीला है, छोटे से छोटे गांव को भी जोड़ सकता है, पूरक साधन है, आर्थिक विकास में सहायक है, बिल्कुल है भाई। गांव में एक आदमी अनाज भी उगा रहा है तो सड़कों से ही तो बाजार ले जाएगा, तो आर्थिक उन्नति वहीं से होगी और बड़े बड़े काम भी सड़कों से ही होंगे। राष्ट्रीय समृद्धि में सहायक है, बिल्कुल। अगर ये सड़कें अच्छी हैं तो अच्छा परिवहन होगा, अच्छा व्यापार होगा, अच्छी मोबिलिटी रहेगी तो इकोनॉमिक डेवलपमेंट होगा, अधिक लोगों को रोजगार देगा, इसमें तो कोई दो ही राय नहीं है। तो ये सब सड़क परिवहन का महत्व आप नोट कर लीजिएगा। हाँ, एक इंपॉर्टेंट योजना सरकार ने चलाई है, भारत माला यो, प्रस्तावित योजना। इस योजना के अंतर्गत तटवर्ती क्षेत्र से लगे राज्यों की सड़कों का विकास, सीमावर्ती भाग से छोटे बंदरगाहों को जोड़ना, अलग अलग राज्यों को पोर्ट से जोड़ना, ये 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 एक तरह से भारतमाला प्रोजेक्ट है, ध्यान रखिएगा। पिछड़े इलाके, धार्मिक और पर्यटन स्थलों को जोड़ना, यानी बड़े बड़े धार्मिक स्थलों को जोड़ना, बड़े बड़े पोर्ट्स को दूसरे प्रदेशों से जोड़ना, एक तरह से ये पूरा भारतमाला प्रोग्राम है। ये सेंट्रल गवर्नमेंट का योजना है, सड़क एवं परिवहन मंत्रालय जो है उसकी योजना है। दो योजनाएं हैं बहुत इंपॉर्टेंट, ध्यान रखिएगा, एक भारतमाला और एक सागरमाला, ये दो योजनाएं हैं, इसको आप इंपॉर्टेंट रूप से ध्यान रखिएगा। तो जो तटवर्ती क्षेत्र से लगे राज्य हैं इनकी सड़कों का विकास किया जाए, सीमावर्ती जो भाग बॉर्डर वाले हैं इनके छोटे बंदरगाहों से जोड़ा जाए, जो पिछड़े इलाके हैं, धार्मिक और पर्यटन स्थल हैं, इनको सड़कों से जोड़ा जाए, ये सब भारतमाला का है। सतत भारतम योजना में 1500 बड़े पुल और 200 रेल ओवरब्रिज अंडरब्रिज का निर्माण, 900 किलोमीटर के नए घोषित राष्ट्रीय राजमार्ग के विकास, और यह कार्य 2027 तक पूरा किया जाना है, तो यह भी एक प्रस्तावित है। अब आते हैं थोड़ा रेलवे परिवहन की तरफ। तो ये बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत ही रेलवे जो है ना एक इमोशनल ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम है इंडिया का, जिसमें गरीब से गरीब और अमीर से अमीर आदमी जुड़ा हुआ है। एक सौ पैंसठ वर्षों का इतिहास है। 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को पहली बार मुंबई से कहां तक, थाने के बीच में रेलवे लाइन चलाई गई थी और ये 34 किलोमीटर लंबा था। ठीक है, बहुत पूछा जाता है ये। वर्तमान में भारत की रेल परिवहन व्यवस्था एशिया में दूसरी सबसे बड़ी, चाइना के बाद, और विश्व में सबसे विश्व में चौथे स्थान पर है। रेलवे भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीयकृत उद्योग है और दुनिया का सबसे अधिक रोजगार प्रोवाइड करने वाले भी ये इंप्लॉयर है, ध्यान रखिएगा। इकतीस मार्च 2018 तक भारत में अड़सठ लाख अड़सठ हजार चार सौ बयालीस लंबी और सकरी लाइन थी, आ, किलोमीटर की लंबी और सकरी, और सत्रह सौ इक्यावन किलोमीटर लंबे रेल मार्ग हैं, जिन पर बहत्तर सौ सोलह से अधिक रेलवे स्टेशन हैं और 12,800 रेलगाड़ियां प्रतिदिन चलती हैं। और कहा जाता है कि ऑस्ट्रेलिया की जनसंख्या के बराबर तो लोग उसमें रोज सफर करते हैं। तो इतना इंपॉर्टेंट लाइफलाइन है ये कंट्री का, इससे हमेशा ध्यान में रख के चलना है।
भारतीय रेल मार्गों के प्रकार हैं, चौड़ा रेल मार्ग, मीटर गेज रेल मार्ग, सकरा रेल मार्ग, पहाड़ी रेल मार्ग। ये लगभग चार तरह के रेल मार्ग बनाए जाते हैं। ये रेल की पटरियों की चौड़ाई के हिसाब से तय किया जाता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखिएगा, ब्रॉड गेज बोलते हैं, मीटर गेज बोलते हैं, ठीक है ना, छोटी लाइन बोल देते हैं, हिल स्टेशन वाले पहाड़ी बोल देते हैं। चौड़ा रेल मार्ग क्या है, पटरियों की चौड़ाई दो, ये पटरियां हैं, इनकी चौड़ाई कम से कम एक दशमलव छह सात मीटर होती है। भारत में कुल रेल मार्गों का लगभग पचास परसेंट भाग ये बड़ी रेल का है, बड़ी रेल लाइन का माना जाता है। तो ये क्या है, 1.67 मीटर कम से कम चौड़ी रहेंगी। मीटर गेज क्या है, ये एक मीटर की होती है और रेल मार्गों की लंबाई का तिरालीस परसेंट भाग जो है मीटर गेज रेल मार्ग का है। तो चौ, चौड़ा यानी कि बड़ी लाइन और मीटर गेज, ये दो सबसे इंपॉर्टेंट है। सकरा जो है वो 0.77 नैरो गेज होता है। देश में ऐसे रेल मार्गों की लंबाई लगभग सत्रह सौ इक्यावन हजार किलोमीटर है, तो ये भी ध्यान रखिएगा आप। पहाड़ी है, इसमें क्या है, रेल मार्गों की पटरियों की चौड़ाई दो फीट अर्थात जीरो दशमलव छह मीटर होती है और भारत में ऐसी रेल बहुत ही कम है, बहुत कम रेलवे लाइन है जो पहाड़ों में इस तरह की चलती है और बहुत छोटा एरिया में होता है ये। प्रमुख रेल मार्ग जो भारत में है, अगर इसकी बात करें तो वो आप रेल मार्गों के प्रकार समझ गए ना, 1.67, फिर 1 मीटर, फिर 0.77 और लास्ट में केवल दो फीट। ये चार तरह के आपकी ये लंबी, मीटर गेज, सकरी और पहाड़ी। प्रमुख रेल मार्गों की बात करें तो अड़सठ हजार चार सौ बयालीस किलोमीटर लंबे रेल मार्ग हैं और एक छोर से दूसरे छोर तक फैले हैं। स्वतंत्रता प्राप्ति के पूर्व इन रेल मार्गों का अलग अलग राज्य और कंपनियों में हाथ में था, लेकिन स्वतंत्रता के बाद इंडियन रेलवे विशेष रूप से भारत सरकार का एक उपक्रम बन गया और रेलवे एक अलग से मंत्रालय है जो इस पूरे रेलवे परिवहन को कंट्रोल करता है, ठीक है। इसके सुव्यवस्थित संचालन और प्रबंध की दृष्टि से एक रेलवे बोर्ड बनाया गया है और 16 रेल क्षेत्र बांट दिए गए हैं, रेलवे जोन्स में बांट दिया गया है। उत्तरी रेलवे जो नई दिल्ली, इसका एक तरह से मुख्यालय आप मान के चलिए। पश्चिमी रेलवे चर्च गेट मुंबई, ये बहुत पूछा जाता है, ध्यान रखिएगा। मध्य रेलवे मुंबई सीएसटी, दक्षिण रेलवे चेन्नई, पूर्वी रेलवे का हेडक्वार्टर कोलकाता, उत्तर पूर्वी रेलवे गोरखपुर, ठीक है, ये हेडक्वार्टर्स हैं इसके, ध्यान रखिए। नॉर्थ ईस्ट पूर्वी रेलवे कोलकाता, उत्तर पूर्वी रेलवे गोरखपुर, उत्तर पूर्वी सीमांत रेलवे मालीगांव गुवाहाटी, दक्षिण पूर्वी रेलवे कोलकाता, दक्षिण मध्य रेलवे सिकंदराबाद, मध्य पूर्व रेलवे हाजीपुर, उत्तर पश्चिम रेलवे जयपुर और पूर्वी तटवर्ती रेलवे भुवनेश्वर। ये इंपॉर्टेंट रेलवे और उसके आ, आपको हेडक्वार्टर्स दिखाई देंगे। उत्तर मध्य रेलवे इलाहाबाद, जो अब क्या हो गया है, प्रयागराज, ठीक है। दक्षिण पश्चिमी रेलवे हुगली, पश्चिम मध्य रेलवे जबलपुर, दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे बिलासपुर और कोलकाता मेट्रो रेलवे, ये अलग एक है कोलकाता, तो दिल्ली मेट्रो, हर मेट्रो हो गए हैं, लेकिन ये 16 मुख्य रूप से रेलवे जोन्स हैं, इनको आप ध्यान रखिएगा। आपको ज्यादा कुछ नहीं ध्यान रखना है, कम से कम जो है वो इलाके ध्यान में रखने और हेडक्वार्टर जो दिए हुए हैं ये थोड़ा सा ध्यान में रखना है, ठीक है जी। चलिए इतना काफी है।
अब हम इसके, ये रेलवे मार्ग हो गए, तो इसमें कोई डाउट कंफ्यूजन आपको नहीं होनी चाहिए। दो तीन चीजें ध्यान रखनी है, कब शुरू हुआ, कौन से रेलवे लाइन के चार प्रकार हैं, चौड़े और मीटर गेज और स्मॉल, उसके बाद बहुत छोटा, और जो सोलह तरह के, के अलग अलग जोन्स और उनके हेडक्वार्टर्स हैं उसको भी ध्यान रखिएगा। भारत में प्राचीन काल से ही जल मार्गों का प्रयोग हो रहा है। अब हम जल मार्गों की बात कर रहे हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। और सबसे प्राचीनतम अगर देखें तो ये मार्ग है, मतलब सड़क परिवहन या स्थल परिवहन के अलावा, पहले सड़कें नहीं थी, पहले तो ऐसे ही था। और आपको पता है कि जितने बड़े बड़े महाजनपद विकसित हुए या बड़े बड़े साम्राज्य विकसित हुए, सब नदियों के बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल रहा उसका, क्योंकि नदियों से दो तीन तरह की चीज़ें मिलती थी। एक तो परिवहन के लिए, व्यापार के लिए वो सुगम हो जाता था, दूसरा इसके अलावा वहाँ से एक भौगोलिक उनको सुरक्षा भी मिलती थी, जैसे मगध के लिए इंपॉर्टेंट है, और पीने के लिए, खाने के लिए जल तो मिलता ही था। तो इन जलमार्गों के दो मुख्य रूप हैं, भीतरी जलमार्ग यानी जिसमें आपको नदियां, झील, तालाब ये सब आ जाएंगे, और एक सागर और महासागर वाले जिससे इंटरनेशनल ट्रेड होता है। तो जलमार्गों के ये दो तरीके हैं मुख्य रूप से। भीतरी जलमार्ग या अंतःस्थलीय मार्ग, इसके अंदर नदियां, नहरें और झीलें आती हैं। ये भीतरी व्यापार के लिए सर्वोत्तम है और लगभग हमारे सवा सौ वर्ष पूर्व जब रेलें नहीं थी तो अधिकांश व्यापार इन्हीं रा, इन्हीं रास्तों से हुआ करता था। ठीक बात है। भारत के बड़े बड़े नगर नदियों के किनारे हैं, परंतु रेलवे और सड़कों के विकास से भीतरी जलमार्गों को प्रगति को धक्का लगा और बहुत बुरी तरह पिछड़ गए। तो शुरू में जो नगर विकसित हुए ना, विशेष करके क्या हुए, वो इन्हीं नदियों के किनारे हुए। लेकिन बाद में जब सड़क और और रेलवे विकसित होने लगा तो फिर और बहुत सारे नगर विकसित हुए जो रेलवे के किनारे विकसित होने लगे, और ये इन जो जल मार्ग है इनका डेवलपमेंट थोड़ा पिछड़ गया। भीतरी जलमार्ग के पिछड़े हुए के निम्नलिखित कारण है कि हमारे देश की उष्ण जलवायु के कारण नदियां कभी नहीं जमती, सदैव नावें बनी रहती हैं, किंतु वर्षा ऋतु में उसमें बाढ़ आ जाती है। तो हमारे यहाँ जो वाटरवेज हैं या जो इनलैंड वाटरवेज हैं या जो भीतरी नदियों का जलमार्ग है वो थोड़ा विकसित नहीं हो पाता। इसके कुछ कारण है। एक कारण यह है कि कई बार ऐसा होता है कि नदियों में ऐसा होता है कि पानी एकदम सूख जाएगा, या तो अब जो वाटर लेवल चाहिए उसमें जहाज चलाने के लिए वो नहीं मिलेगा। दूसरा, बरसात के सीजन में कई बार होगा कि बड़ी बाढ़ आ जाएगी तो उसमें नाव चलाना ही पॉसिबल नहीं है। तो एक तो ये रीजन रहता है कि जलवायु जो है। दूसरा, भारत में सदावाहिनी नदियां बहुत कम है, यानी हमेशा पानी रहे ये भी जरूरी नहीं है। पेरेनियल रिवर जो होती है वो कम है, बहुत सारी नदियां सूख जाती हैं, तो ये भी एक बहुत बड़ी समस्या है। नदियां मुहाने पर डेल्टा बनाती हैं तो उनके पेटे में रेत के टीले बड़े, और तो लास्ट में नदियां जहां मिलती हैं वो बड़े बड़े रेत के टीले हो जाते हैं, तो उनको समुद्र से फिर कनेक्ट करना इसमें एक दिक्कत होती है। उत्तर भारत की नदियां मंद बहने वाली हैं, वो धीरे धीरे बहती हैं और कभी कभी रास्ता ही बदलती है। जब बिहार का कोसी है वो कब अपना रास्ता बदल दे कोई जानता नहीं है, दामोदर है, तो ये सारी चीजें हैं। दक्षिण भारत की नदियां पठार पर बहने के कारण तेज गति से बहती हैं, तो उत्तर भारत वाली धीरे बहेंगी और दक्षिण भारत वाली बहुत तेज बहेंगी। मार्ग में झरने बनाती हैं, तो अब मान लीजिए अचानक यहाँ से आप नदी से जा रहे हैं, है ना, अब नाव लेके जा रहे हैं, अचानक यहाँ नीचे झरने में गिर गए, तो, तो ये भी एक एक कंटिन्यूटी नहीं है, तो इससे भी दिक्कत हो जाती है। उत्तर भारत की नदियों के किनारे काफी उथले होते हैं, नावें के नाव किनारे तक नहीं पहुंच पाती, रेल और सड़क की तुलना में यह बहुत धीमा साधन है। ये सब कारण है इसके उतना ज्यादा विकसित न होने के कारण।
अगर नदी जलमार्ग की हम बात करें तो भारत में मशीनीकृत और नौ परिवहन योग्य जलमार्गों की लंबाई लगभग साढ़े चौदह हजार किलोमीटर है। मतलब अगर आप मोटर बोट वगैरह का इस्तेमाल करें तो साढ़े चौदह हजार किलोमीटर तक का परिवहन नदियों से कर सकते हैं। इसमें सैंतीस सौ किलोमीटर मुख्य नदियों तक यांत्रिक जलयान चलाए जा सकते हैं। करीब दो हजार किलोमीटर नदी लंबाई का ही प्रयोग किया जा सकता है, ऐसा भी हमारे यहाँ है। ब्रह्मपुत्र की बात करें तो नदी के मुहाने से लेकर डिब्रूगढ़ तक तेरह सौ चौरासी किलोमीटर तक जहाज यहाँ चलते भी हैं। गंगा नदी में पटना तक स्टीमर चला सकते हैं, जहां से मतलब अगर आप हरिद्वार से देखें उसके आगे आप पटना तक चाहें तो स्टीमर लेकर जा सकते हैं। और अब तो इसी गंगा नदी पर नेशनल वाटरवे वन बन गया है और आगे तक जाने लगा है। हुगली नदी परिवहन का महत्वपूर्ण साधन है, साल भर इसमें नावें चलती रहती हैं। हुगली नदी पर बहुत नाव चलती है, खासकर क्रॉस करने के लिए रिवर्स। इन नदियों के अतिरिक्त यमुना और सतलज के ऊपरी भागों में महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, इन पर कुछ नावें चलाई जाती हैं। नर्मदा और ताप्ती केवल मुहाने के निकट ही नावें चलने के योग्य हैं। ये जल परिवहन में नदियों के हिसाब किताब है। नहरों की बात करें तो भारत में नाव चलाने योग्य नहरों की बड़ी कमी है। यद्यपि हमारे यहाँ नहरों की लंबाई संसार में सबसे अधिक है, लेकिन सिंचाई के लिए बनाई गई है। वो नहरें इतनी चौड़ी नहीं है कि जैसे वो सुएज कैनाल जैसा नहीं है कि आप उस पर पूरा जहाज चला लें, या पनामा पनामा कैनाल जैसा नहीं है। तो ये एक दिक्कत है, बहुत ना बहुत गहराई है ना चौड़ाई है। हमारे यहाँ नावें चलाने योग्य नहरों की कुल लंबाई केवल साढ़े चौबीस हजार किलोमीटर है और चार सौ पचासी किलोमीटर ही इसमें स्टीमर चलाई जा सकती है। ये एक इंपॉर्टेंट चीज है। अब जल परिवहन में राष्ट्रीय जलमार्ग, जिसको हमने बोला नेशनल वाटरवे, तो हमने, और खास करके जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है, प्रस्तावित तो बहुत दिन से है, वो इस पर तेजी से थोड़ा लगी भी हुई है, वो है राष्ट्रीय जलमार्गों को विकसित करना। यानी जो जलमार्ग संभावित हैं या जिन पर संभावना है कि हम उनको जलमार्ग के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं, उसको तेजी से विकसित किया जाए। तो इसमें सबसे राष्ट्रीय जलमार्ग नंबर एक जो है वो गंगा पर बना हुआ है, गंगा पर प्रस्तावित है, लगभग ये वर्किंग भी हो गया है अब। इसमें इलाहाबाद से यानी प्रयागराज से हल्दिया तक का यह जलमार्ग गंगा, भागीरथी और हुगली नदी तक के अंतर्गत शामिल है। यह जलमार्ग 1620 किलोमीटर लंबा है, जो उत्तर प्रदेश, झारखंड, पश्चिम बंगाल से होकर गुजरता है, बिहार बिहार से भी ऑफकोर्स, ठीक है। विकासात्मक के अंतर्गत तीन भाग हैं, हल्दिया से फरक्का 560, फरक्का से पटना 460, पटना से इलाहाबाद 600। तो लगभग ये तीन भागों में इसको बांटा गया है। मतलब अगर आप इधर से चलें तो इलाहाबाद से पटना, पटना से फरक्का, फरक्का से हल्दिया, तीन तरह के इसमें स्टॉपेज हैं। तो ये एक राष्ट्रीय जलमार्ग नंबर एक है। राष्ट्रीय जलमार्ग नंबर दो ये ब्रह्मपुत्र रिवर पर है, ध्यान रखिएगा, आठ सौ इक्यावन किलोमीटर लंबा, सदिया असम से धुबरी असम तक। ब्रह्मपुत्र नदी के मुहाने से डिब्रूगढ़ तक इसमें स्टीमर चलते हैं। एक सितंबर उन्नीस सौ अट्ठासी को राष्ट्रीय जलमार्ग इसको घोषित किया गया था, ठीक है, ये नंबर दो है। उसके बाद राष्ट्रीय जलमार्ग तीन, ये केरल के पश्चिमी तट पर 205 किलोमीटर लंबा है। इसके अंतर्गत पश्चिमी तट नहर कोट्टापुरम केरल से कोल्लम उद्योग मंडलम तक कोच्चि, इसको शामिल किया गया है, ठीक है।
इसका विस्तार पश्चिमी तट नहर एक सौ अड़सठ किलोमीटर, उद्योग मंडल नहर 23 किलोमीटर और चंपकारा नहर। तो बेसिकली ये नहर बेस्ड इसमें चीजें बनाई गई हैं। राष्ट्रीय जलमार्ग नंबर चार, ये भद्राचलम से राज राजमुंदरी के बीच गोदावरी नदी पर है। वजीराबाद से विजयवाड़ा के बीच कृष्णा नदी जलमार्ग को तथा काकीनाडा से पौंडीचेरी के बीच नहर जलमार्ग। तो इसमें तीन, दो नदियां और एक नहर शामिल है। कौन सा? गोदावरी, कृष्णा और एक नहर जलमार्ग। ये राष्ट्रीय जलमार्ग नंबर चार में है। ठीक बात है। अच्छा, तो ये आपको ध्यान रखना चाहिए। और पांच, यह जलमार्ग एक हजार पंचानवे किलोमीटर लंबा है। शोलिंग गाल, शोलिंग नालू से कलपक्कम तक सैंतीस किलोमीटर लंबे मार्ग को 24 जनवरी 2012 को स्वीकृति मिली है। ठीक बात है। इसका विस्तार है भद्राचलम से राजमुंदरी एक सौ इकहत्तर किलोमीटर, वजीराबाद से विजयवाड़ा एक सौ सत्तावन किलोमीटर, काकीनाडा से पौंडीचेरी सात सौ सड़सठ किलोमीटर और इस जलमार्ग का कुछ हिस्सा तेलंगाना राज्य में भी पड़ता है। ठीक है, इस बात का ध्यान रखिएगा आप। राष्ट्रीय जलमार्ग नंबर पांच पर आते हैं तो इस जलमार्ग के अंतर्गत तालचेर से धमरा के बीच ब्रह्माणी नदी तंत्र के जलमार्ग, जियानखली से चरबतिया के बीच पूर्वी तट जलमार्ग को, चरबतिया से धमरा के बीच मताई नदी जलमार्ग को और मंगलगढ़ी से पारादीप के बीच महानदी के डेल्टाई जलमार्ग को। तो ये उड़ीसा वाले इलाके हैं। और ये ध्यान रखिएगा कि केवल राष्ट्रीय जलमार्ग एक और दो ही ऐसा है, मतलब गंगा ब्रह्मपुत्र वाला, जो केवल एक नदी पर, बाकी कई नदियों को जोड़ जोड़ के बनाया गया है। और मेन इंपॉर्टेंट आपको शुरू के दो रखने हैं, बाकी के तीन मतलब पांच तक मैंने आपको बता दिया कि थोड़ा आइडिया रहे। छह सौ तीस किलोमीटर, छह सौ तेईस किलोमीटर ये लंबा माना जाता है। इसका विस्तार क्षेत्र भी आप देख लिए, जियोन खली पश्चिम बंगाल से चरबतिया उड़ीसा तक, चरबतिया धमरा उड़ीसा से मताई नदी, तालचेर धमरा उड़ीसा से ब्रह्माणी खरकसुआ व धमरा नदी, ये सब उड़ीसा वाले क्षेत्र हैं, पश्चिम बंगाल उड़ीसा वाले क्षेत्र। तो मंगलगढ़ी से पारादीप। तो इतना तो आप ध्यान रखिएगा कि पहला जो इला पहला वो उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल वाला, दूसरा असम वाला, तीसरा केरल, चौथा जो है वो तेलंगाना थोड़ा और कर्नाटक वाला इलाके जो है तमिलनाडु टच करते हुए, पांचवा पश्चिम बंगाल उड़ीसा के आसपास। तो इतना भी ध्यान रहेगा आप तो आराम से कर लेंगे। अच्छा, अब आते हैं, ये थे इनलैंड वाटर वाले यानी अंतर अंतर्जलीय वाले। अब अगर हम भारत के समुद्री मार्ग की बात करें तो स्वेज मार्ग, यह मार्ग भारत और यूरोप के बीच सबसे छोटा मार्ग है और यह कब बना था? अठारह सौ उनहत्तर में। जैसे मान लीजिए ये आपका अफ्रीका वाला द्वीप है और यहां मान लीजिए भारत है, तो पहले इंग्लैंड से इधर पूरा घूम के केप ऑफ गुड घूम के भारत आते थे। तो बीच में क्या किया गया, ये सऊदी अरब वाला इलाका है, तो इस बीच से निकाला गया स्वेज नहर ताकि लोग जाकर उसको सीधे निकल जाए जो भूमध्य सागरी में चला जाता है। यह मार्ग भारत और यूरोप के बीच सबसे छोटा है। इस मार्ग पर चलने वाले जहाज मुंबई से Karachi, Basra, Aden port, Said, Marseilles, Gibraltar होते हुए लंदन जाते हैं। इस मार्ग द्वारा मध्य और यूरोपीय देशों के साथ व्यापार किया जाता है, यानी मध्य के जो अरब कंट्रीज हैं और जो यूरोपीय देश हैं उनसे भारत व्यापार कर लेता है। ठीक है। फिर है उत्तम आशा अंतरीय मार्ग। यह मार्ग भारत को दक्षिण अफ्रीका, दक्षिणी अमेरिका, उत्तरी अमेरिका और यूरोप के देशों से जोड़ता है। ठीक बात है, ठीक।
इस तो, तो मान लीजिए ये अफ्रीका है और ये यहाँ पर भारत है, तो ये जो मार्ग जा रहे हैं फिर इधर निकल जाते हैं, ये उत्तरी आशिया है। इस मार्ग पर जलयान मुंबई, कोचीन से मोम्बासा, डरबन, केप टाउन जो दक्षिण अफ्रीका के नीचे वाले सारे इलाके हैं, ब्राजील, अर्जेंटीना जो लैटिन अमेरिकी देश हैं, संयुक्त राज्य अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस तक भी चले जाते हैं और बड़े बड़े जहाज इस पर चलते हैं। फिर सिंगापुर मार्ग, तो यह मार्ग भारत को दक्षिण पूर्वी एशिया और उत्तरी अमेरिका से जोड़ता है। स्ट्रेट ऑफ मलाका इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है। इस मार्ग पर जलयान कोलकाता से रंगून यानी म्यांमार, सिंगापुर, हांगकांग होते हुए टोक्यो, कनाडा, संयुक्त राज्य अमेरिका के पश्चिमी तट को चले जाते हैं। तो पैसिफिक ओशन भी आएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। भारत इन देशों को यात्री सेवाएं देता है, पूर्वी अफ्रीका, पाकिस्तान, श्रीलंका, मालदीव, मॉरिशस, फारिस की खाड़ी, मलेशिया, सिंगापुर, हिंदेशिया, ये सब आ रहे हैं। अब आता है कि जल परिवहन के महत्व की अगर हम बात करें तो परिवहन का सबसे सस्ता साधन है, भार ढोने की इसमें अधिक क्षमता है, जलमार्ग बनाने में कोई नया व्यय नहीं होता और ठोक ढुलाई के लिए भी बहुत उपयुक्त होता है। तो ये भी आप ध्यान रखिएगा, ये सब इसके फायदे हैं। अब हम आएंगे वायु परिवहन की तरफ थोड़ा। तो वायु परिवहन आपको पता है एक नए तरह की क्रांति है, तेज ट्रांसपोर्टेशन की। तो परिवहन के साधनों में वायु मार्गों का विशेष स्थान है। कुछ समय से भारत में भी वायु परिवहन ने संसार के अंदर अपनी स्थिति बना ली है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि भारत में क्यों है। आपको पता है कि भारत में एक प्रधानमंत्री का स्टेटमेंट था कि हवाई चप्पल पहनने वाला भी हवाई जहाज में बैठे। तो अब हम धीरे धीरे भारत में क्या कर रहे हैं, एक भारत में योजना चलाई है उड़ान उड़ान योजना, उड़े देश का आम नागरिक, ठीक है। तो उड़ान योजना में हमने क्या किया कि बहुत सारे हमें एयरपोर्ट छोटे छोटे डोमेस्टिक बनाने हैं कि हर जगह से यात्री उड़ सकें, और भारत में भी धीरे धीरे ये विकसित किया जा रहा है। भारत में वायु पर, परिवहन के विकास के लिए कुछ सुविधाएं हैं, कौन कौन सी, जैसे आपसे क्वेश्चन पूछ दे कि कौन कौन से वो फैक्टर है जिससे आप कह सकते हैं कि भारत में वायु परिवहन विकसित हो सकता है। तो भारत पूर्वी गोलार्ध के मध्य में स्थित है। यूरोप तथा सुदूर पूर्व को जाने वाले वायुयान भारत से होकर जाते हैं। भारत एक लंबा चौड़ा देश है और अंतर्देशीय वायुयान की सुविधा चलाई जा सकती है, ठीक बात है। यहाँ की जलवायु भी वायु परिवहन के अनुकूल है। वर्ष के अधिकांश समय में आकाश स्वच्छ रहता है, तो जहाजों को चलने में बहुत दिक्कत नहीं होगी। देश में व्यापारिक और औद्योगिक विकास द्रुत गति यानी धीरे से हो रही है, इसके कारण और तेजी से हो सकेगी, ठीक है। भारत में वायुयान निर्माण के लिए आवश्यक कच्चा माल यानी एल्युमिनियम, कुशल श्रमिक और टेक्नोलॉजिकल जो नॉलेज चाहिए वो भी उपलब्ध है। हवाई अड्डे बनाने के लिए बहुत सारे स्थान भी हैं, हवाई पट्टी बनाने के लिए समतल जमीनें भी हैं, तो इससे यहाँ पर यह विकास हो सकता है। इसका विकास किस प्रकार हुआ, तो ये सबसे नवीनतम साधन है और इसका 1911 से शुरू हुआ। इलाहाबाद से नैनी के बीच में पहली ये जहाज चलाई गई थी। तो इलाहाबाद से नैनी बिल्कुल सटे सटे दो इलाके हैं प्रयागराज डिस्ट्रिक्ट में ही। और स्वतंत्रता प्राप्त के बाद इनकी संख्या 21 हो गई। उन्नीस सौ तिरपन में भारत सरकार ने एक नागरिक उड्डयन कानून बनाया और वायु परिवहन का राष्ट्रीयकरण कर दिया, और अब उड्डयन मंत्रालय भी भारत में एक बना हुआ है, जिसके भी मंत्री हैं 2023 जनवरी तक ज्योतिरादित्य सिंधिया।
भारत में वायु परिवहन का कार्य प्रणाली के तीन प्रमुख प्रभाग हैं, नियामक उसको कंट्रोल करने वाला, परिचालन उसको चलाने वाला और मूलभूत ढांचा यानी इंफ्रास्ट्रक्चर। ये तीन चीजें मिलकर वायुयान को चलाती हैं कि कौन उसके नियमों को कंट्रोल करेगा, कौन उसको चलाएगा सारी चीजें, और कौन उसके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करेगा। तो परिचालन के अंतर्गत इंडियन एयरलाइन, एयरलाइंस एयर, निजी अनुसूचित एयरलाइन जिसमें इंडिगो एयर, गो, गो एयर और कौन से विस्तारा, बहुत सारी हैं। एयर टैक्सी, घरेलू विमान सेवाएं, एयर इंडिया अंतर्राष्ट्रीय विमान सेवाएं देती है, आपको पता ही है। एयर इंडिया लिमिटेड देश की प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय विमान सेवा है, अब इसका नाम एयर इंडिया इंटरनेशनल हो गया है। यह अमेरिका, कनाडा, यूरोप और बहुत सारे देशों की सेवाएं देती है। तो एयर इंडिया के बारे में थोड़ा जान लीजिए, एक तरह से ये राष्ट्रीयकृत एयरलाइन है। इंडियन एयरलाइंस, हाँ, यह देश की प्रमुख घरेलू हवाई सेवा है। यह अठारह राष्ट्रों पाकिस्तान, मालदीव, नेपाल, श्रीलंका, सिंगापुर, संयुक्त राज्य अमेरिका, बहरीन, कुवैत अंतर्राष्ट्रीय स्टेशन और पचपन घरेलू स्टेशन के लिए अपनी सेवाएं देता है। ये भी इंपॉर्टेंट है। पवन हंस लिमिटेड ये बेसिकली जो है आ, सेल, तेल और प्राकृतिक गैस निगम, ऑयल इंडिया लिमिटेड, चेन्नई की हार्डी एक्सप्लोरेशन कंपनी को हेलीकॉप्टर सेवाएं दे रहा है। तो जो पवन हंस लिमिटेड है हेलीकॉप्टर सेवा जाता है, कुछ टूरिस्ट प्लेसेस पे भी सेवाएं ये देता है। अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, सिक्किम और पूर्वोत्तर राज्य की सेवाएं दे रहा है। तिरालीस हेलीकॉप्टर शामिल हैं, बढ़ते ही जा रहे हैं। हवाई अड्डों की अगर बात करें तो वायु परिवहन का विकास आधुनिक सुविधाओं से संपन्न हवाई अड्डों की व्यवस्थाओं पर निर्भर करता है। अगर हवाई अड्डे अच्छे नहीं रहेंगे तो फिर वायुयानों का संचालन उतना आसान नहीं रहेगा। चार प्रमुख हवाई अड्डों की बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे, इन हवाई अड्डों के द्वारा क्या होता है, दूसरे देशों तक उड़ानें भरी जाती हैं, यानी एक देश से दूसरे देश तक, जिसको अंग्रेजी में आप कहते हैं ना, जब एयरपोर्ट होता है तो एक होता है इसमें इंटरनेशनल और एक होता है डोमेस्टिक, ये दो तरह की हवाई अड्डे रहती हैं। तो दिल्ली में पालम, जो अब इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहलाता है, मुंबई का छत्रपति शिवाजी हवाई अड्डा, कोलकाता में नेताजी सुभाष चंद्र बोस हवाई अड्डा, ठीक है, चेन्नई का मीना मीनाम्बकम हवाई अड्डा, केरल में तिरुवनंतपुरम, बेंगलोर में केम्पेगौड़ा हवाई अड्डा, केम्पगौड़ा जिसको कहते हैं। तो ये कुछ महत्वपूर्ण भारत के अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे हैं। वैसे बहुत सारे, कुशीनगर में नया हवाई अड्डा बना है, चौधरी चरण सिंह इंटरनेशनल हवाई अड्डा है लखनऊ, बहुत सारे और भी हैं, लेकिन ये कुछ प्रमुख हैं। छह हवाई अड्डों को अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डों का दर्जा दिया गया है, अब ये बढ़ता जा रहा है, हालांकि पुराने डेटा है थोड़ा। किसी पंत की अध्यक्षता वाले कार्यदल की संस्तुति के आधार पर केंद्रीय मंत्रिमंडल ने देश की छह हवाई अड्डों को अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डों का दर्जा तेरह अप्रैल दो हज़ार को दिया था। ये जो एनसीईआरटीज मेंशन करती हैं और जो एक एक डॉक्यूमेंटेड इंफॉर्मेशन है वो है। इसके अलावा बहुत सारे और अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डों को विकसित किया, जैसे कुशीनगर मैंने नहीं लिया क्योंकि अभी वो विकसित हो रहा है, और भी कुछ हवाई अड्डे हैं, ठीक है। इसके अलावा फिर मतलब जो बाद में दो हज़ार में भी दिए गए तो हैदराबाद, गोवा, कोची, अहमदाबाद, अमृतसर, गुवाहाटी, इन छह को दो हज़ार में और जोड़ा गया, मतलब छह और अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे जोड़े गए। कॉमन में देश में चौंतीस हवाई अड्डों को अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डों का दर्जा प्रदान किया गया। तो कॉमनली अगर देखा जाए तो इस समय या आप कह सकते हैं कि वर्तमान में अगर देखा जाए तो चौंतीस हवाई अड्डे इसमें दिए गए हैं। तो कॉमनली हटाकर आप वर्तमान कर लीजिए कि अभी जो है वर्तमान में वर्तमान में चौंतीस हवाई अड्डों को अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डों का दर्जा प्रदान कर दिया गया है। तो शुरू में छह, फिर और जोड़े गए और फिर अभी लगभग चौंतीस हवाई अड्डों को इसमें इंटरनेशनल बना दिया गया है। बड़े हवाई अड्डे की बात करें तो देश में ये दूसरे श्रेणी के हैं जो देश के बड़े और कुछ राज्यों की राजधानियों को जोड़ते हैं। मझले हवाई अड्डे 40 से अधिक और तृतीय श्रेणी के हैं। इसमें भोपाल, इंदौर, भावनगर, भुवनेश्वर, कोटा, विशाखापट्टनम, विजयवाड़ा, पोरबंदर, जोधपुर, ये सारे हवाई अड्डे हैं। छोटे जो बहुत छोटे छोटे हैं जहां से कुछ दो चार फ्लाइट चलते हैं, जैसे गोरखपुर हुआ, दरभंगा हुआ, इस तरह के हवाई अड्डे। इसमें अकोला, झांसी, पन्ना, सतना, वारंगल, खंडवा, कोल्हापुर, मैसूर, बिलासपुर, जबलपुर, ये छोटे छोटे हवाई अड्डे हैं। कुछ वायु मार्ग जो प्रमुख है भारत के भी देख लीजिए। दिल्ली, कानपुर, इलाहाबाद, कोलकाता एक प्रमुख वायु मार्ग है। दिल्ली, लखनऊ, वाराणसी, पटना, गोरखपुर, कोलकाता, दिल्ली, जयपुर, अहमदाबाद, मुंबई और दिल्ली, नागपुर, हैदराबाद, चेन्नई, ये कुछ प्रमुख वायु मार्ग हैं। ठीक है, इसका भी आप ध्यान में रख के चलिएगा। फिर दिल्ली, अमृतसर, जम्मू, श्रीनगर, मुंबई, पुणे, बेंगलुरु, मुंबई, बड़ोदरा, अहमदाबाद, चेन्नई, बैंगलोर, कोयम्बटूर, कोचिन, त्रिवेंद्रम, कोलकाता, गुवाहाटी, ये नॉर्थ ईस्ट में हो जाएगा। मुंबई, नागपुर, कोलकाता, कोलकाता, अगरतला, त्रिपुरा वाला। ठीक है, ये सारे इंफॉर्मेशन मैं आपके सामने रख देता हूं ताकि आपके पास एक क्या हो, एक आइडिया रहे कि हाँ भाई परिवहन तंत्र किस प्रकार फैला हुआ है। और ये तो आपको समझना ही पड़ेगा कि जो वायु परिवहन है उसका महत्व क्या है। तो सबसे गतिशील, इसका सबसे इंपॉर्टेंट, देखिए बाकी चीजें बाद में आएंगी, जो वायु परिवहन है इसका सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट ये है कि तेज काम करता है। जहां पर आप रेलवे से तीन दिन में पहुंचेंगे, यहां पर तीन घंटे में पहुंच सकते हैं। कृषि विकास में सहायक, कृषि विकास में कैसे सहायक है? बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो पेरिसेबल हैं, जो खराब हो सकती हैं, तो उसको आप क्या कर सकते हैं, कृषि से जोड़कर तेजों को, चीजों को जल्दी से ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं। वनों की सुरक्षा, सुरक्षा में सहायक, ये सारी चीजें। वनों की सुरक्षा कैसे भैया? अगर आपको रेलवे के लिए लाइन बनानी है, अगर आपको सड़कें बनानी है तो फिर वन को काटना पड़ेगा, इसके लिए ऐसा कुछ नहीं करना पड़ेगा। खनिज तेल की, हाँ अब आएंगे हम लास्ट में इसमें, ये वायु परिवहन के बाद तेल पाइपलाइन पर, यह भी क्या होता जा रहा है, ट्रांसपोर्ट का एक बहुत बड़ा तंत्र बनता जा रहा है। अब देखिए जो खनिज तेल हैं इनकी खोज के बाद इसकी ढुलाई के लिए साधन को खोजा गया, ये तो जरूरी है भाई, अगर खनिज तेल निकलेंगे तो उनको कैसे ढोया जाए इसका रास्ता भी तो ढूंढा जाएगा ना। तो आजकल ये प्रेषण का महत्वपूर्ण साधन बन गया है जो गैस तेल का पाइपलाइन है। इस विधि द्वारा आजकल केवल खनिज तेल और उसके उत्पादों का ही प्रेषण नहीं किया जाता, जबकि पानी, गैस, दूध, यानी जैसे वो क्या होता है, मान लीजिए जमीन है सतह की, इसके नीचे एक पाइप खोद दिया जाता है और उसमें से गैस, दूध, पानी जो भी ट्रांसपोर्ट करना है कर लिया जाता है। आपने कई बार शहरों में, कॉलोनियों में देखा होगा, एक पीली सी पाइप निकलती है और उसके ऊपर लिख दिया जाता है गेल, जी ए I L, या सावधान यहाँ पर गैस है, तो gas authority of India limited इसको सब देखती है। और एक बड़ा एक तरह से परिवहन या प्रेषण का साधन बन गया है। भारत के कर्नाटक राज्य में कुदेरमुख लोहे की खान से लोहा अयस्क को भी पीसकर पानी के साथ पाइपों में बहाकर मंगलोर बंदरगाह पहुंचा दिया जाता है। देखिए तो इस पाइपलाइन से ये चीजें भी भेजी जा रही हैं। प्रमुख पाइपलाइनें कौन सी देश में, ये जाननी जरूरी है। हजीरा विजयपुर जगदीशपुर गैस पाइपलाइन, ये जगदीशपुर कर लीजिएगा, ठीक है।
नरकटिया, नूनमाती, बरौनी, ये खनिज तेल पाइपलाइन है। बरौनी हल्दिया पाइपलाइन खनिज तेल, बरौनी जालंधर पाइपलाइन, कोयली सलाया पाइपलाइन, ये सब महत्वपूर्ण पाइपलाइंस हैं। Ahmedabad Mathura pipeline, Mumbai high Trombay pipeline, Kudremukh Mangalore Mangalore pipeline जिसमें लोहा अयस्क भेजा जाता है, और आनंद अहमदाबाद पाइपलाइन, ये दूध के लिए बनाया गया है, जो अमूल प्रोजेक्ट वाला पूरा है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पाइपलाइंस हैं जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए। तो ये एक तेल परिवहन भी एक या पाइपलाइन पाइपलाइन परिवहन भी एक इंपॉर्टेंट साधन बन रहा है, इसको भी आप दिमाग में रख के चलिएगा। अब थोड़ी सी बात हम कम्युनिकेशन या संचार की कर लें। तो संचार देखिए, आपको पता है कि आज की जो दुनिया है वो किस चीज की दुनिया है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की दुनिया है। जो सूचना तंत्र है ये बहुत बड़ी चीज बन गई है, और इस सूचना तंत्र का एक जगह से दूसरी जगह प्रवाह हो उसके कई साधन हैं। कभी रेडियो था, फिर टेलीग्राम टेलीग्राम था, रेडियो था, फिर टेलीविजन आया, फिर केबल टीवी आया, फिर सैटेलाइट और उपग्रह आ गए, मोबाइल है, फोन है, ये सारे चीजें क्या हैं, संचार का माध्यम है। कहीं आप सुनते हैं, कहीं आप पढ़ते हैं, कहीं आप ऑडियो वीडियो दोनों करते हैं, ये सब इसके तरीके हैं। तो जिस प्रकार वस्तुओं का आदान एक जगह से दूसरी जगह लाया जाता है उसे परिवहन कहते हैं, इसी तरह विभिन्न व्यक्तियों के बीच जो संवाद और संदेशों का आदान प्रदान होता है वो संचार होता है। तो जब वस्तुओं का और लोगों का आदान प्रदान होता है, एक जगह से दूसरी जगह स्थानांतरण होता है, उसको आप परिवहन कहते हैं। और जब संवाद यानी बातचीत का आदान प्रदान होता है तो वो संचार कहलाता है। विभिन्न व्यक्तियों और और स्थानों के बीच संवाद और संदेशों का आदान प्रदान इस माध्यम से किया जाता है, और जिस माध्यम से किया जाता है वो संचार का माध्यम है, चाहे वो टेलीविजन हो, वो मोबाइल फोन हो, वो ऑनलाइन चैटिंग हो, वीडियो कॉलिंग हो, मैसेज हो, चिट्ठी हो, अखबार हो, सब कुछ उसका माध्यम कहा जाएगा। संचार के माध्यमों का क्या महत्व है? तो संचार के साधनों के कारण आज हम घर बैठे ही कुछ क्षण में विश्व के सारे चीजों को जान लेते हैं। और पूरी दुनिया जो है, जो आप ग्लोबलाइजेशन आज देख रहे हैं, जिसको आप क्या कहते हैं, वैश्वीकरण या भूमंडलीकरण, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट रोल इस संचार के माध्यमों का है। और इसमें आज के डेट में अगर कोई क्रांति कर रहा है तो वो क्रांति कौन कर रहा है? वो क्रांति कर रहा है इंटरनेट। इंटरनेट जो है वो सबसे बड़ी क्रांति कर रहा है, ठीक है। देश या विदेश में रह रहे हमारे परिवार के सदस्य मित्रों से हम उनसे संपर्क बना पाते हैं। घर बैठे विश्व में घटित होने वाली सभी घटनाओं को केवल पढ़ते सुनते नहीं है, लाइव देखते भी हैं। और इसमें सबसे बड़ी भूमिका कौन निभा रहा है? उपग्रह। ये आप नोट कर लीजिएगा, जो सैटेलाइट्स हैं, जो खास करके इंसेट सैटेलाइट्स हैं या, या कम्युनिकेशन सैटेलाइट्स जो हैं, इनके माध्यम से आप लाइव टेलीकास्ट देख लेते हैं, इनके माध्यम से आप कहीं की चीज कहीं देख लेते हैं। तो उपग्रह को भी संचार के साथ आप जोड़ के चलिएगा, ठीक है। संचार के साधन भौगोलिक दूरियों को कम करने के लिए विभिन्न राष्ट्रों के बीच सद्भावना जागृत करने में बहुत काम आते हैं। किसी भी देश के आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक विकास में संचार का माध्यम इंपॉर्टेंट है। प्रधानमंत्री देश में क्या बोल रहे हैं, सरकार की नीतियां क्या हैं, कैसे प्रचारित प्रसारित किया जाएगा, तो जो राजनीतिक कारण, जो तरीके हैं या राजनीतिक जो उद्देश्य हैं, सामाजिक उद्देश्य हैं, वो सब कुछ किससे है, संचार के माध्यम से होता है।
विश्व के देशों में आर्थिक, राजनीतिक और सांस्कृतिक संबंध एक दूसरे से बने रहें, शांति बनी रहे, इसमें संचार का माध्यम काम आता है। देश या विदेश के व्यापार का सफल संचालन हो, इसके लिए भी संचार बहुत जरूरी है। परिवहन व्यवस्था को और अच्छा बना सकते हैं अगर संचार हो तो। जैसे देखिए, अगर वायुयान चलता है तो टेलीकॉम से, सारा वो सैटेलाइट से एक दूसरे से जुड़े रहते हैं, रडार से वो सूचना देते रहते हैं। भारत जैसे विविधतापूर्ण, जिसमें भौगोलिक, आर्थिक, सामाजिक हर तरह से विविधता है, देश में विभिन्नताओं, विषमताओं और संकीर्णता को दूर करने के लिए और देश को एक सूत्र में, एकता में बांधने के लिए आप क्या है, संचार का माध्यम बहुत जरूरी है। तो ये था आपका पूरा कुल मिला जुलाकर परिवहन और संचार से संबंधित महत्वपूर्ण पाठ। संचार में आपने देख लिया कि संचार क्या है, जब आप सूचनाओं का या संवादों का आदान प्रदान करते हैं। संचार के कई माध्यम हैं जिसकी चर्चा हमने करी ली, जिसमें आप अगर संचार के माध्यमों में आप छोटा नोट करना चाहें तो आप लिख सकते हैं, जैसे टेलीफोन, टेलीविजन, ठीक है, इंटरनेट, मोबाइल, कंप्यूटर, अखबार, मतलब ये क्लास आठवीं का बच्चा भी बता सकता है, लेकिन फिर भी मैंने आपके लिए लिख दिया, रेडियो, ये सारी चीजें क्या हैं, ये ये क्या है, सब संचार के माध्यमों के रूप में आप लिख सकते हैं, ठीक है। और ये माध्यम क्यों जरूरी है वो मैंने आपको डिटेल में चर्चा करी दी है। तो अब कोई डाउट या परेशानी अगर इस चैप्टर से हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। एक बात का और ध्यान रखिएगा कि जो मैग्नेट ब्रेन्स का प्लेटफॉर्म है, यहां से इसकी वेबसाइट, इसके यूट्यूब मंच या इसके एप्लीकेशन से आप फ्री ऑफ कॉस्ट कभी भी पढ़ सकते हैं बिना किसी paid subscription discount coupon code के। कोई दिक्कत परेशानी हो तो आप कमेंट भी कर सकते हैं, कभी भी टीचर से जुड़ सकते हैं। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। मिलते हैं अगले चैप्टर के साथ अगली वीडियो में, तब तक टेक केयर, बाय बाय।